दोस्तों जैसा कि आप सभी लोग को पता ही है कि दीपक کलाल ने यादो को चैलेंज किया था उनकी लोकेशन पे आने के लिए फिर उसके बाद में यादो ने अपने उसके बाद में इंस्टा पर स्टोरी लगाते हुए दीपक कला कहते हैं कि ये पिल्ला एल्विस क्या बोल रहा है अब एल्विस यादो का इसके उपर से रियक्शन नहीं आया है फिल्हाल इस पर आप लोग की क्या रहा है अपनी रहा नीचे कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा ऐसे और वाइरल लिउस के लिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा ठैक्यू फॉर वाचिंग